हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, क्लास एक और दोस्तों एग्जाम राजस्थान की कैसी भी हो। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, आपने बिल्कुल सही सुना। आज की क्लास में हम चर्चा करने वाले अजमेर के चौहान राजवंश से संबंधित है जो दोस्तों अंतिम हिंदू सम्राट कहा जाने वाला हमारा पृथ्वीराज चौहान के बारे में। दोस्तों इस पृथ्वीराज चौहान से संबंधित दोस्तों आरपीएससी द्वारा नोट करना, आज तक दोस्तों आरपीएससी द्वारा और दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आरएसएम एसएसबी द्वारा दोस्तों जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए ना, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोस्तों और इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों जितने भी आज तक पूछे गए हैं वो सभी के सभी दोस्तों आज की इस क्लास में इंक्लूड और दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों राजस्थान की चाहे कैसी भी एग्जाम हो, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल से लेकर राजस्थान पशु परिचर से लेकर दोस्तों आरएस तक की दोस्तों कैसी भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए दोस्तों एक क्लास एक रामबाण और सफिशियंट क्लास है दोस्तों। इससे बाहर जिंदगी में कभी दोस्तों पृथ्वीराज चौहान से संबंधित दोस्तों क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये दोस्तों मेरी गारंटी है और दोस्तों वादा करता हूं। अगर दोस्तों आपको इस क्लास से बाहर आज तक दोस्तों जितने भी एग्जाम्स राजस्थान में ली गए हैं उनमें दोस्तों इस पृथ्वीराज चौहान से संबंधित दोस्तों जितने भी क्वेश्चन दोस्तों पूछे गए ना, इससे बाहर दोस्तों जिंदगी में कभी आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, ये दोस्तों गारंटी है मेरी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। दोस्तों इससे संबंधित जितने भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और फैक्ट है इनके बारे में दोस्तों देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहां पर देखिए दोस्तों जो पहला ही फैक्ट आता है वो क्या बोल रहा है, अजमेर के जो पृथ्वीराज चौहान है इनकी माता का दोस्तों नाम क्या था, कर्पूरी देवी। दोस्तों ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, कर्पूरी देवी। सीधा एग्जाम में दोस्तों आरपीएससी द्वारा सेकंड ग्रेड में दोस्तों ये क्वेश्चन भाई पूछा गया था, ठीक है। इनका पिता का नाम दोस्तों क्या है, सोमेश्वर चौहान। ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, आगे बहुत काम आएगा। यहाँ पर दोस्तों नोट लगा के लिखना। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात पहले ही क्लियर कर देता हूँ, इस क्लास की प्रत्येक लाइन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों अपने हाथ में नोटबुक रखिए और दोस्तों नोट करते जाएगा। देखिए दोस्तों इस सोमेश्वर चौहान की बात करूं तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के क्या है, फादर है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर नोट करना, इसी सोमेश्वर चौहान शासक के समय दोस्तों 1170 ईस्वी में जो बिजोलिया शिलालेख दोस्तों उत्कीर्ण किया गया था, इस बात का ध्यान रखना। समझ में आ रहा है ना मैं क्या बता रहा हूं दोस्तों। इसी पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता के समय दोस्तों 1170 ईस्वी में बिजोलिया शिलालेख को उत्कीर्ण किया गया था, जिसमें चौहानों को दोस्तों यहां पर नोट करना है, जिसमें चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कहा गया है या बताया गया है। सीधा एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों ये पूछा जाता है कि किस अभिलेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कहा गया है, तो दोस्तों इस बिजोलिया शिलालेख में कहा गया है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। और बिजोलिया शिलालेख 1170 ईस्वी का है, इस बात का दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। जो किसके समय उत्कीर्ण किया गया था, तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता के समय दोस्तों, मतलब सोमेश्वर चौहान के समय दोस्तों उत्कीर्ण किया गया था, ठीक है। I hope दोस्तों आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए दोस्तों, जो दोस्तों पृथ्वीराज चौहान है, है ना, देखिए दोस्तों अगर आप इस बात में कंफ्यूज हो रहे हो कि पृथ्वीराज चौहान या पृथ्वीराज चौहान तृतीय है, ये दोनों नाम दोस्तों एक ही है, इसमें आपको कंफ्यूज होने की बात दोस्तों नहीं रखनी है, ठीक है। तो पृथ्वीराज चौहान या पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दोस्तों जो उपनाम है वो कौन कौन से दोस्तों, देखिए इसे अंतिम हिंदू सम्राट भी कहा जाता है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। इसे राय पिथौरा के नाम से भी जाना जाता है और इसे दोस्तों दल पुंगल भी कहा जाता है, ठीक है। इसके तीन उपनाम है, तीनों बड़े इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नोट कर लेना भाई, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, आगे यहाँ पर इससे संबंधित और कौन कौन से दोस्तों फैक्ट बनते हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए सरस्वती कंठावरण नामक संस्कृत विद्यालय जिसमें दोस्तों पिचासी विषयों का अध्यापन होता था, को पृथ्वीराज चौहान तृतीय का संरक्षण प्राप्त था। ये एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कि कौन सी दोस्तों संस्कृत पाठशाला थी जिसको दोस्तों पृथ्वीराज चौहान तृतीय का संरक्षण प्राप्त था या अजमेर के पृथ्वीराज चौहान तृतीय का दोस्तों श्रेय प्राप्त था, तो ये इसी सरस्वती कंठावरण नामक संस्कृत पाठशाला को दोस्तों, ठीक है। इसमें आपको दोस्तों गलती नहीं होनी चाहिए, कभी भविष्य में ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो। आगे देखिए दोस्तों, पृथ्वीराज चौहान तृतीय का स्वामी भक्त दोस्तों कौन था? कदमवास था, है ना, केमास, जिसे दोस्तों केमास के नाम से भी जाना जाता है। और इसका सेनापति कौन था? तो भुवनेकमल था दोस्तों। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये जैसा क्वेश्चन पूछे आरपीएससी वैसा दोस्तों आपको आंसर करना है। देखिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और आरपीएससी दोस्तों, है ना, आरपीएससी और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड दोस्तों आज तक भाई जितने भी क्वेश्चन पूछे गए ना इस पृथ्वीराज चौहान तृतीय से संबंधित, वो सभी के सभी दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे आज। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बिल्कुल 24 carat unique authentic genuine content दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। आगे देखिए दोस्तों महोबा का युद्ध, ये युद्ध बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों। ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में लड़ा गया पृथ्वीराज चौहान और चंदेल शासक दोस्तों परमार्दी देव के मध्य, ठीक है। किस किस के मध्य लड़ा गया? ग्यारह सौ बयासी में दोस्तों पृथ्वीराज चौहान और चंदेल शासक था परमार्दी देव के मध्य यह युद्ध लड़ा गया। इस युद्ध में दोस्तों परमार्दी देव के दो बहादुर सेनापति आला और उदल दोस्तों मारे गए थे, है ना। और इस युद्ध में दोस्तों किसकी विजय हुई थी? पृथ्वीराज चौहान की दोस्तों विजय हुई थी, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों जो इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है, पृथ्वीराज चौहान ने महोबा के युद्ध के बाद वहां का उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? पंजुन राय को नियुक्त किया था। स्टार लगा लेना इस पे लाइन पर दोस्तों, काफी बार दोस्तों आरपीएससी द्वारा और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो पंजुन राय को दोस्तों वहां का उत्तराधिकारी नियुक्त किया गया था पृथ्वीराज चौहान तृतीय के द्वारा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, आगे इसके द्वारा और कौन कौन से फैक्ट पूछे गए हैं एग्जाम में। तो आगे देखिए पृथ्वीराज रासो के अनुसार दोस्तों जयचंद गढ़वाल की पुत्री संयोगिता से दोस्तों पृथ्वीराज चौहान का प्रेम संबंध था। किस कौन से ग्रंथ के अनुसार? पृथ्वीराज रासो के अनुसार। और पृथ्वीराज रासो के दोस्तों रचयिता कौन है? चंद्रबरदाई दोस्तों इसके रचयिता है। इसमें भी दोस्तों आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। I hope दोस्तों आपका कंसेप्ट क्लियर हो, हो रहा होगा। आगे देखिए दोस्तों पृथ्वीराज रासो के अनुसार, है ना, जिसके रचयिता कौन है? चंद्रबरदाई।
इसके अनुसार दोस्तों पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के मध्य कुल छोटी मोटी 21 लड़ाइयां या दोस्तों युद्ध लड़े गए हैं भाई। देखिए दोस्तों ऑथेंटिक कंटेंट बताने में दोस्तों टाइम लगता है और यहाँ पर भाई आपका भाई जेन्युइन ऑथेंटिक और यूनिक कंटेंट दोस्तों आपको बताने के लिए तदेव दोस्तों तत्पर रहता है दोस्तों। इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कोई दोस्तों बिना झिझक के दोस्तों अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट रहता है तो दोस्तों आप बिल्कुल कमेंट करके दोस्तों पूछ सकते हो। आगे देखिए दोस्तों, है ना, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, छोटी मोटी 21 लड़ाइयां दोस्तों लड़ी गई थी, ये आरपीएससी द्वारा क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। आगे देखिए, इनमें से दोस्तों देखिए इनमें से मुख्यतः दो युद्ध है, इन 21 लड़ाइयों में से दो युद्ध मुख्यतः हैं। कौन कौन से? तराइन का प्रथम युद्ध जो दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी को लड़ा गया था पृथ्वीराज चौहान के मध्य, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान, कौन सा पृथ्वीराज चौहान? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य एक ही बात है जिसमें विजय हुआ था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी दोस्तों, इनके मध्य यह युद्ध लड़ा गया था तो मोहम्मद गोरी की हार हुई थी, ठीक है। तराइन का द्वितीय युद्ध दोस्तों ग्यारह सौ बानवे ईस्वी को लड़ा गया जस्ट अगली ही साल, और इस युद्ध में दोस्तों पृथ्वीराज चौहान तृतीय की पराजय हुई थी और दोस्तों मोहम्मद गोरी विजय हुआ था, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान तृतीय व चालुक्य के मध्य, नोट करना, पृथ्वीराज चौहान तृतीय और चालुक्य के मध्य लंबे समय से चले आ रहे संघर्ष को समाप्त करने के लिए जगदेव प्रतिहार नामक व्यक्ति ने दोस्तों संधि कराई थी। इस बात का ध्यान रखना, नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में सीधा क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था आरपीएससी द्वारा कि पृथ्वीराज चौहान तृतीय और चालुक्य के मध्य जो लंबे समय से चले आ रहा संघर्ष था उनको दोस्तों समाप्त करने के लिए जगदेव प्रतिहार नामक व्यक्ति ने संधि कराई थी इन दोनों के मध्य, ठीक है। तो जगदेव प्रतिहार का नाम दोस्तों जरूर याद रखना। आगे देखिए दोस्तों, इस क्लास का लास्ट जो फैक्ट है, पृथ्वीराज चौहान तृतीय का उत्तराधिकारी दोस्तों कौन बना था? गोविंद राज, जो आगे चलकर दोस्तों रणथंभौर के चौहानों का संस्थापक बना था। मतलब रणथंभौर के जो चौहान है दोस्तों उनका संस्थापक कौन है? गोविंद राज। ये दोस्तों किसका पुत्र था? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय का उत्तराधिकारी था दोस्तों गोविंद राज। I hope दोस्तों आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर दोस्तों आपको ये क्लास अच्छी लगी तो चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर देना भाई, ठीक है। आपका भाई यार आपके लिए मेहनत करता है दोस्तों, अगर आप ही दोस्तों सब्सक्राइब नहीं करोगे तो कौन करेगा दोस्तों? आपका फर्ज बनता है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। अगर दोस्तों आप राजस्थान पशु परिचर, नोट करना, अगर दोस्तों आप राजस्थान पशु परिचर की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों इसके पार्ट ए और पार्ट बी के दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ दोस्तों मैं आपको करवा रहा हूं, तो दोस्तों जाकर आप जरूर देख लेना। राजस्थान के किसी भी कोचिंग संस्थान को राजस्थान जीके के मामले में और दोस्तों पार्ट बी के मामले में दोस्तों एक रुपये देने की जरूरत नहीं। यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपका भाई दोस्तों आपके साथ खड़ा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको दोस्तों ऐसा चौबीस कैरेट ब्रह्मास्त्र कंटेंट दे रहा है जो दोस्तों राजस्थान की बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थान बिल्कुल दोस्तों आपको पेड कोर्स में भी प्रोवाइड नहीं कराती, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको इस प्लेटफॉर्म पर आपको दोस्तों देखने को मिलता है। तो चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, thank you. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में जल्द ही।